नमस्कार दोस्तों, मैं सूरज सिंह, आपका अपना YouTube channel hamariduniya में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के Video में आपको जो देखने को मिलेगा बहुत ही लाजवाब फसल। जी हाँ दोस्तों, आपके मेरे पीछे जो आपको बैकग्राउंड में दिख रहा है ये है भिंडी का फसल। जी हाँ दोस्तों, अगर भिंडी का फसल आप लोग जो है यहाँ पे गांव में या फिर शहर में रहते हैं तो ज़रूर जो है भिंडी खाते होंगे, लेकिन आप क्या आपने देखा है कि भिंडी का खेत जो है किस हिसाब से होता है, ये फसल कैसा होता है जो देखने में आपको लगेगा। ठीक है, तो चलिए अब हम आपको बैक कैमरा के थ्रू हम दिखाते हैं कि भिंडी का फसल कैसा होता है और किस हिसाब से होता है। ठीक ठीक है, और कितना बड़ा पौधा होता है, क्योंकि अभी हम महीना जो है अक्टूबर, मतलब जो है आज तीन अक्टूबर है। तीन अक्टूबर के डेट में मैं अभी गांव में आया हुआ हूं और ये भिंडी का फसल जो है मेरे पीछे यहाँ पे दिख रहा है। ठीक है, तो चलिए मैंने सोचा आप लोगों के लिए जो है ख़ास करके शहर में जो हमारे भाई लोग रहते हैं, भाई बंधु, जो उनको वो अगर भिंडी का फसल नहीं देखा है खेत में कैसा होता है, तो उनके लिए ये Video बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, और, और हमारे किसान भाइयों के लिए भी है, जो किसान भाई भिंडी का फसल आज तक नहीं किया है, हिसाब से करे, जिस एरिया में भिंडी नहीं भी होता है, तो उसके लिए भी ये Video जो है फ़ायदेमंद है। चलिए अब हम आपको दिखाते हैं कि भिंडी का फसल यहाँ पे कैसा क्या होता है, बैक कैमरा के थ्रू दिखाते हैं। तो चलिए आइए चलते हैं। तो दोस्तों देखिए ये है भिंडी का फसल। ठीक है, अब हम आपको दिखा रहे हैं यहाँ पे घुमा घुमा के कि ये जो है भिंडी का फसल है। देखिए अब हम आपको इसमें देख दिखा रहे हैं बिल्कुल, ये देखिए ये भिंडी का फसल होता है इतने बड़े, मतलब ये तीन साढ़े तीन फुट का इस खेत में अभी भिंडी का फसल है। जबकि ये भिंडी का फसल जो होता है ये अगर अच्छे पैदावार है, अच्छे जो है उपजा हुआ है, तो ये कम से कम चार पाँच फुट के आसपास का भी होता है। ठीक है, लेकिन ये अभी बारिश का मौसम कुछ दिन पहले ही गुजरा था, अगस्त वगैरह में, अगस्त सितंबर को ज़्यादा बारिश हो रही थी, खास करके बिहार में बहुत ज़्यादा बारिश हुई है, तो इसीलिए जो है यहाँ पे फसल जो है थोड़ा सा डाउन हो गया है और ये इतना बड़ा हो गया, मतलब तीन साढ़े तीन फुट के आसपास का ही ये पौधा हुआ है। ठीक है, लेकिन ये एक्चुअली अगर सही में उपज होता है और सही में पैदावार अच्छी अगर होती है तो ये भिंडी का फसल जो है कम से कम पाँच छः फुट के आसपास हो जाता है। ठीक है, लेकिन अब हम आपको दिखा रहे हैं यहाँ पे देखिए भिंडी का पौधा कैसे होता है और पौधे के अंदर जो है ये किस हिसाब से भिंडी यहाँ पे उपज होता है। देखिए अब हम भिंडी को हम आपको दिखा रहे हैं यहाँ पे, देखिए ये देखिए भिंडी दिख रहा है ना आपको, ये जैसे पौधा है। भिंडी जो होता है बिल्कुल टहनी के जस्ट साइड से ही गुजरता है, मतलब ये निकलता है। जैसे देखिए ये है भिंडी, बिल्कुल दिख रहा है ना डंडा टाइप का टहनी, उसके जस्ट साइड से ही ये भिंडी जो है उपज होता है। देखिए ये जैसे पौधा जो होता है, फूल होता है, ये अभी निकल रहा है, ठीक है। अब देखिए ये निकल रहा है, ये भिंडी मतलब इसमें ये छोटा सा पौधा है जिसमें एक दो तीन, यहाँ पे दो, यहाँ पे दो ऊपर में और प्लस ये दो साइड में निकला हुआ है, ठीक है। लेकिन ये एक्चुअली में जो होता है, अगर अच्छी पैदावार होता है तो एक पेड़ के मतलब ये जो पौधा जो होता है उसके ऊपर कम से कम पाँच दस पंद्रह भी भिंडी हो जाता है, ठीक है। ये देखिए ये छोटा है, लेकिन ये वही मैंने आपको यही बोला कि बरसात अभी गुजरी थी, मतलब जो है सितंबर अक्टूबर में, सितंबर अगस्त में बहुत ज़्यादा बारिश होती है, खास करके बिहार में हर एक साल ऐसे ही होता है। तो दोस्तों कैसा लगा आपका भिंडी का खेती, भिंडी का फसल जो आप लोग तो खाते होंगे दोस्तों, क्योंकि क्योंकि क्यों नहीं खाते होंगे, क्योंकि जो है शहर में या फिर गांव में सभी लोग भिंडी का शौकीन होता है, या तो भुजिया के टाइप में या फिर मसालेदार जो है सब्जी टाइप का फ्राई करके बनाने में, वो तो बहुत ही अच्छा लगता है दोस्त, क्योंकि हमने बहुत खाया है भिंडी, ठीक है। तो भिंडी तो आपने खाया है, लेकिन यहाँ पे खेत में आके मैं वीडियो इसीलिए लिया आज कि मैंने सोचा कि चलो जो भाई लोग भिंडी का फसल नहीं देखे हैं शहर में, खास करके जो भाई लोग रहते हैं वो नहीं देखे हैं, तो हम इस YouTube channel hamariduniya YouTube channel के माध्यम से इसमें जो है भिंडी का फसल दिखा दूँ। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये फसल आप लोगों को अच्छा लगा हो। ये खेती जो आपको बैकग्राउंड में भी दिखने को मिला था पहले भी वीडियो, इसी वीडियो के पीछे, और अभी भी जो हमारे पीछे जो देखने को मिल रहा है, ये आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, और हमारे चैनल पे पहली बार आए चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, और साथ में घंटे वाली बटन जो है दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, ताकि हम और आप एक दूसरे से जुड़े रहे और हमारी हर वीडियो की जानकारी सबसे पहले नोटिफिकेशन बेल आइकन दबाएंगे तभी मिलेगा। तो इसीलिए हम और आप आपस में जुड़े रहें, ठीक है। और वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर कर दीजिए, फैला दीजिए, जितना हो सके फैला दीजिए वीडियो को, ताकि जो है हमारे हर भाई बंधुओं के पास ये जो भिंडी का फसल चले जाए, खास करके ये। और साथ में बिहार का सीन जो आप लोग अगर गांव में, कहीं और शहर में या किसी और जगह से हैं, बिहार का सीन नहीं देखा है, तो इस भिंडी फसल के माध्यम से आप लोग अब बिहार का बैकग्राउंड भी देख सकते हैं, ठीक है। हमारे गांव का मधुबनी डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो है हमारा गांव पड़ता है लदनिया प्रखंड, वहाँ का आप यहाँ पे सीन भी देख सकते हैं। देखिए तो चलते हैं दोस्तों, फिर मिलेंगे बढ़िया सा वीडियो के साथ। तब तक के लिए ओके, टाटा, बाय बाय, वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, जय जवान जय किसान, वंदे मातरम।